दोस्तों, अगर आप सोने चांदी में निवेश करना चाहते हैं या फिर सोने चांदी के गहने बनवाना चाहते हैं तो आपको सोने और चांदी की कीमतों की हर रोज की जानकारी होना जरूरी है। वैसे दोस्तों, आज सोने और चांदी में कोई परिवर्तन तो नहीं हुआ है, लेकिन दोस्तों आज हम डिटेल जानेंगे पूरे हफ्ते भर में क्या हुआ है सोने और चांदी की कीमतों में। तो दोस्तों, इस हफ्ते सोने और चांदी की कीमतों में तेजी देखने को मिली है। Indian bullion and jeweller association की वेबसाइट के अनुसार पिछले शनिवार यानी कि चौबीस अगस्त को सोना इकहत्तर हजार चार सौ चौबीस रुपए पर था, जो कि अब इकहत्तर हजार नौ सौ अट्ठावन रुपए प्रति दस ग्राम पर पहुंच गया। यानी कि दोस्तों, इस सप्ताह के अंदर सोने की कीमत में पांच सौ तियालीस रुपए की बढ़ोतरी हुई है। वहीं दूसरी ओर बात करें चांदी की, तो दोस्तों पिछले शनिवार को चांदी की कीमत चौरासी हजार छह सौ पंद्रह रुपए थी, जो कि अब पिचासी हजार उन्नीस रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। इस तरह से देखा जाए तो इस हफ्ते चांदी की कीमत में चार सौ चार रुपए की बढ़ोतरी हुई है। दोस्तों, इस साल चांदी उनतीस मई को अपने ऑल टाइम हाई चौरानवे हजार दो सौ अस्सी रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई थी, जबकि सोना इक्कीस मई को चौहत्तर हजार दो सौ बाईस रुपए के अपने ऑल टाइम हाई पर था। यानी कि देखा जाए तो सोना और चांदी दोनों ही धातुएं अपने ऑल टाइम हाई से काफी नीचे चल रही है। वहीं आईबीएजीए के अनुसार इस साल अब तक सोने के दाम में साढ़े आठ हजार रुपए से ज्यादा की बढ़ोतरी हो चुकी है। एक जनवरी को सोना तिरसठ हजार तीन सौ बावन रुपए का था, जो कि अब इकहत्तर हजार नौ सौ अट्ठावन रुपए प्रति दस ग्राम का चल रहा है। वहीं चांदी की कीमत तिहत्तर हजार तीन सौ पंचानवे रुपए से बढ़कर पिचासी हजार उन्नीस रुपए पर जा पहुंची है। दोस्तों, आपको बता दें, एच डी एफ सी सिक्योरिटीज के कमोडिटी और करेंसी हेड अनुज गुप्ता के अनुसार आने वाले दिनों में सोने और चांदी की कीमतों में और भी ज्यादा बढ़त देखने को मिल सकती है। उनका कहना है कि इस साल सोना अठहत्तर हजार रुपए प्रति दस ग्राम तक जा सकता है, जबकि चांदी एक लाख रुपए के मार्क को पार कर सकती है। वैसे दोस्तों, अब जान लेते हैं कुछ प्रमुख महानगरों के सोने की कीमतें। तो सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली मुंबई की। तो दिल्ली में दस ग्राम बाईस कैरेट सोने की कीमत सड़सठ हजार एक सौ नब्बे रुपए है, जबकि चौबीस कैरेट सोने की कीमत तिहत्तर हजार दो सौ नब्बे है। मुंबई में बाईस कैरेट सोने की कीमत सड़सठ हजार चालीस रुपए, जबकि चौबीस कैरेट की कीमत तिहत्तर हजार एक सौ चालीस रुपए है। कोलकाता और चेन्नई में भी दस ग्राम बाईस कैरेट सोने की कीमत सड़सठ हजार चालीस रुपए, जबकि चौबीस कैरेट की कीमत तिहत्तर हजार एक सौ चालीस रुपए ही है। वहीं दोस्तों बात करें भोपाल की, तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में दस ग्राम बाईस कैरेट सोने की कीमत सड़सठ हजार नब्बे रुपए, जबकि चौबीस कैरेट सोने की कीमत तिहत्तर हजार एक सौ नब्बे रुपए प्रति दस ग्राम है। वैसे दोस्तों एक बात कमेंट करके जरूर बताइएगा, आप सोना चांदी में निवेश करने को ज्यादा सुरक्षित मानते हैं या फिर शेयर बाजार में निवेश करना ज्यादा सुरक्षित मानते हैं? आपकी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। साथ ही इस तरह के काम की इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। साथ ही दोस्तों, अगर आप हमसे डायरेक्ट जुड़ना चाहते हैं तो ज्वाइन बटन पर आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।